मुख्यमंत्री ने वीसी से किया Churu जिले में पाँच करोड़ की लागत की सड़क विकास कार्यों का शिलान्यास। कलेक्ट्रेट के डीओआईटी कक्ष से जुड़े अधिकारी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मुख्यमंत्री निवास से वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से Churu जिले की पाँच करोड़ रुपए की लागत के दो सड़क विकास कार्यों का शिलान्यास किया। इसमें Rajgarh भादरा राज्य राजमार्ग संख्या 106 तथा Churu Taranagar नोहर राज्य उच्च मार्ग संख्या 36 के उन्नयन तथा विकास का कार्य शामिल है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान जिला मुख्यालय स्थित कलेक्ट्रेट के डीओआईटी के वीसी कक्ष में जिला कलेक्टर सिद्धार्थ सियाग, सार्वजनिक निर्माण विभाग SC Shishpal Singh, Sikar PP project director Anita Chaudhary, Hanumangarh PP project director Sanwarmal Swami, सहायक निदेशक जनसंपर्क कुमार अजय, एसीपी नरेश टुहानिया आदि मौजूद रहे। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार प्रदेश में उत्कृष्ट आधारभूत ढांचा तैयार करने के लिए निरंतर कार्य कर रही है। पिछले चार सालों में तीस हजार करोड़ रुपए लागत की इकसठ हजार किलोमीटर सड़कों का प्रदेश में निर्माण हुआ है। Churu के सार्वजनिक निर्माण विभाग अधीक्षण अभियंता शीशपाल सिंह ने बताया कि मुख्यमंत्री ने Churu Taranagar नोहर राज्य उच्च मार्ग के उन्नयन और विकास कार्य का शिलान्यास किया। इस एक सौ ग्यारह दशमलव नौ चार जीरो किलोमीटर सड़क से एक सौ दस दशमलव छः आठ किलोमीटर दो लेन और एक दशमलव दो छः किलोमीटर की फोर लेन सड़क बनेगी। इसके अलावा छह पुलियों का निर्माण किया जाएगा। Churu जिले में यह सड़क परियोजना Churu भालेरी सड़क पर गांव गासर से शुरू होकर Taranagar सावा होते हुए नोहर जाकर समाप्त होगी। Rajgarh भादरा राज्य राजमार्ग संख्या 106 के विकास से Rajgarh के कई गांव जुड़ेंगे तथा आवागमन में समय की बचत होगी।